हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो देखिए, ये हमने 5000 mcqs की सीरीज़ स्टार्ट करी हुई है, ओके, जिसमें हम फार्मास्यूटिक्स के टॉपिक वाइज MCQs discuss कर रहे हैं। तो मैंने इसके 10 पार्ट्स अपलोड कर दिए, अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो इसकी सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है, जिसका लिंक मैं आपको आई बटन में भी दे देती हूँ, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। ओके, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है packaging of pharmaceuticals. ओके, जो packaging के जो है MCQs हम डिस्कस करेंगे, तो आपके इसमें एरोसोल्स वगैरह ये सब इसी में आ जाएंगे। ओके, तो देखिए स्टार्ट करते हैं। और ये जो MCQs हैं हम अपने चैनल पर डिस्कस करते हैं, ये सभी फार्मा एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। किसी भी फार्मा एग्जाम्स की आप प्रिपरेशंस कर रहे हैं, Gpat, NIPER, drug inspector, state pharmacist exams है, किसी भी स्टेट का pharmacist का एग्जाम है, असम का है, महाराष्ट्र का है आपका, ठीक है, किसी भी स्टेट का है pharmacist का एग्ज़ाम, तो ये जो है MCQs आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आप लोग चैनल पे नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिलते रहें। तो देखिए हमारा स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है, material used for construction of closure is, options देख लीजिए, cork, glass and plastic, rubber and metals या ऑल ऑफ the above. तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा all of the above. Okay, next है vulcanising agent used in rubber is, option देखिए thiazoles, sulphides of iron, mineral oil या सल्फर। तो वल्कनाइजिंग एजेंट जो होता है वो होता है सल्फर होता है, ऑप्शन डी हो जाएगा। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में रिपीट होता है वल्कनाइजिंग एजेंट वाला। नेक्स्ट है one type of closure is, option देखिए plug type, screw closure, cap type या ऑल। तो सारे ही क्लोजर के टाइप है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल। नेक्स्ट है hermetic containers are used for, देखिए ओरल सॉल्यूशन, पाउडर्स, इंजेक्टेबल्स या नन ऑफ the above. तो हर्मेटिकली सील्ड कंटेनर्स जो होते हैं वो इंजेक्टेबल्स के लिए यूज़ करेंगे, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है mechanically strong container is a requirement for, option देख लीजिए इंजेक्टेबल्स, ऑइंटमेंट, पाउडर्स या एरोसोल्स। तो मैकेनिकली स्ट्रॉन्ग कंटेनर्स किसके लिए होने चाहिए, ऑप्शन डी हो जाएगा एरोसोल्स। ओके, नेक्स्ट है flaking is a problem associated with container made of made of, option देख लीजिए soda lime glass, borosilicate glass, neutral glass या नन ऑफ the above. तो ऑप्शन ए हो जाएगा सोडा लाइम ग्लास। नेक्स्ट है soda lime glass is not suitable for parenteral solution because, option देख लीजिए is mechanically weak, it release alkali in solution, it lose its brilliancy on repeated use and none of the above. तो आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा it release alkali in solution. Next, sulphured glass is prepared from soda glass by treating its surface with, option है sulphur, sulphur dioxide, sodium sulphate and none of the above. ठीक है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है ampoules is usually made of. Option देखिए neutral glass, borosilicate glass, soda glass, silicone treated glass. तो एम्पाउल्स बने होते हैं किसके? न्यूट्रल ग्लास के। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, न्यूट्रल ग्लास। नेक्स्ट है फेरस और manganese, manganese oxide is added during the manufacture, manufacture of glass container to make. Option देख लीजिए alkali resistant container, easy mouldable glass, coloured glass suitable for light sensitive drug and none of the above. ठीक है, तो ये जो फेरस और मैंगनीज ऑक्साइड ऐड करते हैं किसके लिए ऐड करेंगे? ऑप्शन सी हो जाएगा coloured glass suitable for light sensitive drugs. Okay, next hermetically sealed containers protect loss of product during handling, impervious to air या लाइट रेजिस्टेंट होते हैं या prevent loss of product from e effervescence. तो हर्मेटिकली सील्ड कंटेनर्स जो होते हैं इम्परवियस टू एयर होते हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा impervious to air. Okay, next light sensitive injection preparations are. Options देखिए amber coloured containers, neutral glass container, amber colour neutral glass container या amber, amber colour soda glass container. तो ऑप्शन ए हो जाएगा एम्बर कलर्ड कंटेनर। नेक्स्ट है highly inflammable propellant are chlorofluorocarbon, C F C, hydrocarbon, compressed gas and none of the above. तो हाईली इनफ्लामेबल प्रोपेलेंट्स होते हैं वो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा हाइड्रोकार्बन्स। ओके, नेक्स्ट है glass containers should comply with the hydrolytic resistance, mechanical strength, leakage या नन ऑफ द अबव। तो ऑप्शन ए हो जाएगा हाइड्रोलिटिक रेजिस्टेंस। नेक्स्ट है material used for strip package is. Option देखिए पॉलीथिलीन, पॉलीप्रोपाइलिन, पॉलीविनाइल क्लोराइड या ऑल ऑफ द अबव। तो स्ट्रिप पैकेजिंग के लिए सारे ही यूज करेंगे तो ऑप्शन डी हो जाएगा all of the above. Next है which one of the following comes under type one glass used for containers. ठीक है, तो इसमें क्या है which one of the following comes under type one glass, कौन सा है टाइप वन? देखिए soda lime treated glass, borosilicate glass, soda glass, soda lime treated and borosilicate glass. तो टाइप वन ग्लास को बोलते हैं borosilicate glass, option B right हो जाएगा। ओके, बोरोसिलिकेट ग्लास। नेक्स्ट है टाइप वन ग्लास इज, देखिए फिर से वही क्वेश्चन आ गया, soda lime glass, soda S O two sulphur dioxide treated soda lime glass, borosilicate glass या एनपी नॉन पेरेंटल ग्लास। तो ऑप्शन थ्री हो जाएगा, सो, बोरोसिलिकेट ग्लास को ही टाइप वन ग्लास को बोलते हैं बोरोसिलिकेट ग्लास। ओके, नेक्स्ट है water resistance glass containers tested by measuring. Option देखिए amount of alkali release into water, amount of acid release into water, turbidity या amount of silicone in water. तो ऑप्शन वन हो जाएगा amount of alkali release into water. Next है closure cork is obtained from bark of which tree. देखिए neem tree, oak tree, banyan tree या बैम्बू ट्री। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन टू ओक ट्री हो जाएगा। नेक्स्ट है type two glass is a borosilicate, soda lime, soda lime treated glass या ऑल ऑफ द अबव।
तो टाइप टू ग्लास होता है ट्रीट, जो ऑप्शन थ्री हो जाएगा soda lime treated glass. Okay, next है which one among the following is not a part of aerosol container system. देखिए वैड, एक्चुएटर, वाल्व, माउंटिंग। तो ऑप्शन वन हो जाएगा एरोसोल्स में वैड नहीं होता, बाकी तीनों जो है एरोसोल कंटेनर सिस्टम के पार्ट होते हैं। नेक्स्ट है an ideal closure does all of the following except. देखिए keep product safe, allow entry of air, prevent particulate matter from entering into product या assist in proper use of product. तो इसमें एक्सेप्ट पूछा है कि आइडियल क्लोजर्स जो होते हैं उनकी सारी प्रॉपर्टीज है, एक नहीं है, तो ऑप्शन टू हो जाएगा allow entry of air. Okay, next है containers meant for storage of injectables are made of lime soda glass, neutral glass, type two glass है type one and type two glass. तो ऑप्शन डी हो जाएगा type one and two glass. Okay, next है collapsible tubes made from lead is not used for pharmaceutical packaging due to. Option देखिए inferior matter, risk of lead poisoning, not good in appearance है, सॉफ्ट इन नेचर। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा risk of lead poisoning. Next air tight sealed containers are used for tablets, capsules, injectables या लिक्विड प्रिपरेशंस। तो एयर टाइट सील्ड कंटेनर्स होते हैं इंजेक्टेबल्स के लिए यूज करेंगे, तो ऑप्शन थ्री आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है glass used for preparation of vials, ampoules, transfusion bottles is. Option देखिए type two soda lime glass, type three soda lime glass, neutral glass, none of the above. तो आंसर हो जाएगा option C neutral glass. Okay, next है propellant used in aerosol is. Option देखिए dichloro difluoromethane, trichloro monofluoromethane, dichloro tetrafluoroethane या ऑल। तो ऑप्शन डी हो जाएगा, सारे ही ये प्रोपेलेंट्स के एग्जाम्पल दिए हुए हैं। नेक्स्ट है glass is composed principally of. देखिए calcium oxide, silicon oxide, sodium oxide या मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो प्रिंसिपली जो है ग्लास में कौन सा है, तो ऑप्शन टू हो जाएगा silicon oxide. Next disposable syringes are made of polypropylene, transparent polystyrene, glass या नन। तो डिस्पोजेबल सिरिंजेस होती है पॉलीस्टायरीन की बनी होती है, ऑप्शन बी हो जाएगा transparent polystyrene. Next ideally the propellant use in topical aerosols. देखिए प्रोपेन, ब्यूटेन, आइसोब्यूटेन या ओल। देखिए टॉपिकल एरोसोल्स के लिए हाइड्रोकार्बन्स यूज होते हैं। ओके, जो प्रोपेलेंट यूज होते हैं टॉपिकल एरोसोल्स में तो उसमें हाइड्रोकार्बन्स आते हैं, तो ऑप्शन फोर हो जाएगा, आपके सारे ही यूज होंगे। ओके, नेक्स्ट है non parenteral type of glass consist of which of the following types, type one, two, three या फोर। तो नॉन पेरेंटरल टाइप कौन सा होता है, टाइप फोर को बोलते हैं, ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है water attack test is performed on. देखिए type one, type two, type three या टाइप फोर। तो देखिए एक पाउडर ग्लास टेस्ट होता है, एक वाटर अटैक टेस्ट होता है। तो वाटर अटैक टेस्ट होता है आपके टाइप टू ग्लास के लिए होता है, तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ओके, Next है ampoules is usually made of soda glass, borosilicate glass, silicone treated glass या न्यूट्रल ग्लास। तो एम्पाउल्स बने होते हैं न्यूट्रल ग्लास के, ऑप्शन फोर हो जाएगा राइट। ओके, नेक्स्ट है plastic container is not suitable because, option देखिए they are permeable to gases, some additives may leach out from plastic, it may absorb certain ingredient from product या ऑल ऑफ द अबव। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा all of the above. Okay, next है which one of these is a thermosetting plastic. Option देखिए polyamide, PVC, polyvinyl chloride, phenol formaldehyde या पॉलीस्टाइरीन। तो ऑप्शन सी हो जाएगा फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड जो है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है actuator in aerosol product is used to, देखिए dispense dose in desired form, give proper attachment of valve with container, both of the above या नन। तो एक्चुएटर जो होता है वो यूज करते हैं, ऑप्शन वन हो जाएगा dispense dose in desired form. Next है measurement of particle size in pharmaceutical aerosol is by, देखिए cascade impactor, light scatter decay, Karl Fischer method या बोथ ए एंड बी। तो पार्टिकल साइज मेजरमेंट के लिए जो फार्मास्यूटिकल एरोसोल्स होते हैं उनमें ऑप्शन डी राइट हो जाएगा आपका, both A and B. Cascade impactor और light scatter diode, light scatter decay दोनों यूज करेंगे तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा आपका, both A and B. Okay, next है glass container should comply with, देखिए leakage test, hydrolytic resistance, mechanical strength, none of the above. ठीक है, तो हाइड्रोलिटिक रेजिस्टेंस आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है hydrolytic resistance test is performed on glass to check, option देखिए mechanical strength, liberation of alkali, loss of brilliancy या नन। तो ऑप्शन बी हो जाएगा लिबरेशन ऑफ अल्कली। नेक्स्ट है in aerosol regulation of dose is concerned with, देखिए propellant, metered valve, dip tube या एक्चुएटर। तो ऑप्शन बी हो जाएगा मीटर्ड वाल्व। ओके, नेक्स्ट है in aerosol dip tube is usually made of, देखिए पॉलीअमाइड, पॉलीप्रोपाइलीन, मेटल या नियोप्रीन। तो डिप ट्यूब किसकी बनी होती है, पॉलीप्रोपाइलीन की, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है multi dose injections are packed in, देखिए vials, ampoules, infusion bottles, disposable sets. तो मल्टी डोज इंजेक्शंस को पैक करते हैं, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा वायल्स। ओके, नेक्स्ट है एम्पाउल्स जनरली कंटेन, ऑप्शन देखिए single dose parenteral product, multiple dose parenteral product, two और थ्री डोज या नन। तो एम्पाउल्स होते हैं, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा single dose parenteral products. Okay, ये कंटेन होता है इनमें। Next transfusion bottles are made of neutral glass, borosilicate glass, soda glass, sulphured glass. Transfusion bottles किसकी बनी होती है, बोरोसिलिकेट ग्लास की, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है plasticizers are added in plastics to provide, देखिए flexibility, mechanical strength, heat stability none. तो ऑप्शन ए हो जाएगा फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट है water attack test is used to identify the alkalinity in, option देखिए type one glass, type two glass, type three या ऑल द थ्री टाइप्स।
देखिए वाटर ग्लास टेस्ट होता है, ये टाइप टू के लिए होता है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, है ना, अभी हमने देखा था। नेक्स्ट है powder glass test is carried out for all kind of glass except. ठीक है, पाउडर ग्लास टेस्ट सभी ग्लास के लिए होता है, एक को छोड़ के, किसको छोड़ के, जिसके लिए वाटर टैग टेस्ट होगा। वाटर टैग टेस्ट आपको पता है टाइप टू ग्लास के लिए होता है। अब आपको पता होना चाहिए टाइप टू ग्लास का दूसरा नाम क्या है, है ना। देखिए borosilicate glass, treated soda lime glass, soda lime glass, general purpose glass. तो बताइए, करिए इसका आंसर। देखिए powder glass test is carried out for all kind of glass except, answer होगा आपका option B treated soda lime glass. ठीक है, ये जो है टाइप टू ग्लास को बोलते हैं, जो ये है टाइप टू ग्लास को बोलते हैं ट्रीटेड सोडा लाइम ग्लास। तो इसके लिए होगा कौन सा, वाटर टैग टेस्ट होगा। बाकी के टाइप की ग्लास के लिए पाउडर ग्लास टेस्ट होता है। ओके, तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is not a thermoplastic resin. Option देखिए phenol plastic resin, polystyrene, polyethylene या पॉलीप्रोपाइलीन। तो ऑप्शन ए हो जाएगा फिनोल प्लास्टिक रेजिन। नेक्स्ट है identification of propellants in pharmaceutical aerosol is carried out by. देखिए gas chromatography, tag open cup apparatus, IR spectrophotometer या बोथ ए एंड सी। देखिए प्रोपेलेंट के आइडेंटिफिकेशन के लिए ऑप्शन डी हो जाएगा both A and C, gas chromatography और आईआर स्पेक्ट्रोमीटर दोनों यूज करेंगे। ये टैग ओपन कप अपरेटस होता है, फ्लैश पॉइंट जो होता है उसको डिटरमाइन करने के लिए यूज करते हैं tag open cup apparatus. Okay, flash point के डिटर्मिनेशन के लिए याद रखना। ओके, अभी एक क्वेश्चन, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। देखिए क्वेश्चन है transfusion bottles are made of. देखिए neutral glass, borosilicate glass, soda glass, sulphur glass. तो इसका क्वेश्चन का आंसर मैंने आपको वीडियो में बताया भी है, अगर आप लोगों ने वीडियो को अच्छे से सुना है तो आप इसका आंसर अभी लिख ही देंगे कमेंट बॉक्स में। तो आंसर का मैं वेट करूंगी, ज़रूर लिखना आप अपना आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखा कीजिए। ठीक है, जितने भी कमेंट्स आते हैं सारे कमेंट्स मैं चेक करती हूँ। ठीक है, तो आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना। देखिए ये जो सीरीज़ है अगर आप इसको फॉलो करते हैं, सारे अच्छे से देखते हैं वीडियो को और इन इनसे अपने शॉर्ट जो नोट्स होते हैं वो भी आप बना लीजिए, तो ये आपके एग्ज़ाम में काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहेंगे। और देखिए मैंने एक टू थाउजेंड mcq का वीडियो बनाया है, अगर आप वो वीडियो देख लेते हैं तो आपका आपका क्वेश्चन उसमें से एग्ज़ाम में अगर हंड्रेड क्वेश्चंस आते हैं तो सेवेंटी क्वेश्चंस तो इस वीडियो में से ही आ जाएंगे। इतने सारे mcqs में मैंने डिस्कस किए हुए हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को ज़रूर देखना। इसका लिंक जो है आपको एंड स्क्रीन पे मैं ये वीडियो लगा देती हूँ और आई बटन में भी आपको लिंक मिल जाता है। चलिए ठीक है, ओके, थैंक यू.